Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सुबह के नाश्ते और बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बिल्कुल परफेक्ट, टेस्टी और हेल्दी recipe जो कि बहुत ही जल्दी से बन जाती है और सभी को खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। सुबह की भाग दौड़ में आप इस recipe को आसानी से बना सकते हैं। तो चलिए आज की recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर आज की recipe आपको पसंद आती है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कर दें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में लेंगे आधी कटोरी सूजी। मैंने यहाँ पे मोटी वाली सूजी ली है, मोटी बारीक कोई भी ले सकते हैं। अब हम सूजी में ऐड कर देंगे एक बड़ा चम्मच बेसन। बेसन ऐड करने से टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। इसके साथ ही हम इसमें एक बड़ा चम्मच दही भी ऐड कर देंगे। तो ताज़े दही लें, यहाँ पे बहुत ज़्यादा पुरानी खट्टी दही का इस्तेमाल ना करें। अब हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका घोल तैयार कर लेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा पतला, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे बैटर तैयार हो चुका है। कंसिस्टेंसी आपको दिखा देती हूँ, इस तरह की होनी चाहिए। अब हम इसे ढक करके पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे, तब तक आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का कच्चा आलू छीलकर अच्छे से धोकर मैंने लिया है। इसे हम बिल्कुल बारीक वाले ग्रेटर की सहायता से ग्रेट कर लेंगे। तो मोटे वाले ग्रेटर का इस्तेमाल ना करें, बिल्कुल बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट करेंगे। तो यहाँ पे पूरे आलू को मैंने अच्छे से ग्रेट कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब हम आलू को धोएंगे नहीं, इसे ऐसे ही सूजी के बैटर में डाल देंगे। तो यहाँ पे सूजी भी हमारी फूल चुकी है, ये देखिए काफ़ी गाढ़ी हो गई है फूल करके। तो इस बैटर में हम डाल देंगे आलू को। ग्रेट किए हुए आलू को डालने के बाद अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे बैटर में। नाश्ता बहुत ही आसान है बनाने में, बहुत ही कम चीज़ों से घर में आसानी से मिलने वाली चीज़ों से आसानी से बन जाता है और कोई भी इसे झटपट से बनाकर तैयार कर सकता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगता है, साथ ही साथ हेल्दी भी है। यहाँ पे आलू को अच्छे तरीके से बैटर में मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। हरी मिर्ची की क्वान्टिटी अपने हिसाब से घटा बढ़ा सकते हैं आप। साथ ही बारीक कटे हुए धनिया की पत्तियाँ ऐड कर देंगे थोड़ी सी, और थोड़ी सी गाजर भी मेरे पास पड़ी हुई थी तो उसे भी मैंने यहाँ पे बारीक कट करके ऐड कर दिया है। आपके पास कोई भी सब्जी हो बारीक कट करके यहाँ पे ऐड कर सकते हैं आप। हरी मिर्ची के साथ साथ मैंने यहाँ पे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड कर दिया है, आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं। इसके साथ ही आधा छोटा चम्मच ही चाट मसाला भी ऐड कर दूंगी और साथ ही मैं ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक को लास्ट में ही ऐड करें और अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी चीज़ों को। देखिए सभी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और बैटर हमारा काफ़ी ज़्यादा ठीक है, बहुत ज़्यादा गाढ़ा है तो इतना गाढ़ा नहीं रखना है हमें। तो थोड़ा सा पतला करेंगे बैटर को। तो यहाँ पे आधा कप पानी ऐड कर लेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इससे कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट हो जाएगी। देखिए यहाँ पे कंसिस्टेंसी बिल्कुल परफेक्ट हो गई बैटर की। तो अब चलते हैं हम गैस की तरफ। एक तवे को मैंने मीडियम गर्म कर लिया है यहाँ पे। अब तवे को हल्का सा तेल से ग्रीस कर लेंगे, बहुत ज़्यादा तेल का भी इस्तेमाल यहाँ पे नहीं करना है आपको। इसके बाद किसी बड़े चम्मच की मदद से एक एक बड़ा चम्मच भर के डालेंगे बैटर को सेंटर में तवे के और इस तरह से हल्के हल्के से फैला देंगे।
तो देखिए इस तरह से रोटी या चीले की तरह आपको फैला देना है इसे। तो अब हम इसे मीडियम फ्लेम पे एक मिनट तक पका लेंगे। तो मैं इसे ढक कर पकाऊँगी, आप बिना ढके भी पका सकते हैं। तो चलिए इसे ढक देते हैं और एक मिनट तक पकने देते हैं मीडियम फ्लेम पे। एक मिनट तक मीडियम फ्लेम पे इसे पका लिया है। बहुत अच्छे से ये एक साइड से पक चुका है, आप देख सकते हैं ऊपर से सेट दिखाई दे रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, ऊपर की साइड में हल्का सा तेल अप्लाई कर देंगे। इसके बाद इसे पलट कर दूसरे साइड से भी एक मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। तो इससे हम तेल अप्लाई करके इसीलिए पलटेंगे ताकि दूसरे साइड से अच्छे से सीखे। तो इसे पलट दिया है। अब सेक लेते हैं एक मिनट तक दूसरे साइड से भी मीडियम फ्लेम पे। इसे हल्का सा चम्मच की सहायता से दबाते हुए सेकेंगे तो बहुत अच्छे से ये सिक जाएगा, अंदर तक सब्जियाँ भी पक जाएंगी इसकी। मैं हमेशा ही आपके लिए ऐसे ही quick and easy tasty new और लो बजट रेसिपीज़ लेकर आती रहती हूँ, जो कि घर में आसानी से मिलने वाली चीज़ों से झटपट से बन जाए और खाने में टेस्टी और हेल्दी भी हो। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी देखना चाहते हैं ऐसी रेसिपीज़ जो कि हो लो बजट और टेस्टी न्यू, तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑल पे प्रेस कर लें, जिससे आप पा सकेंगे मेरे हर लेटेस्ट अपलोड्स की नोटिफिकेशन सबसे पहले और आप मेरे नए वीडियो सबसे पहले देख पाएंगे। तो देखिए बहुत अच्छे से मैंने दबाते हुए सेक लिया है इसे। उसके बाद इसे पलट लेंगे और देखिए दूसरे साइड से भी बहुत अच्छे से सिक चुका है, तो इसे निकाल लेंगे। अब बहुत अच्छे से पक चुका है ये। आलू इसमें बहुत अच्छे से पक जाते हैं क्योंकि बिल्कुल बारीक ग्रेटर की मदद से ग्रेट किया है हमने, तो बहुत जल्दी से पक जाते हैं। बिल्कुल टेस्टी और सॉफ्ट नाश्ता यहाँ पे बन चुका है झटपट से। तो दूसरा भी आपको बता देती हूँ। तो सेम प्रोसेस के साथ तवे को हल्का सा तेल से ग्रीस कर लेंगे और इसमें डालेंगे बैटर बीचों बीच और इसे फैला लेंगे। फिर इसे हम ढककर एक मिनट तक एक साइड से पका लेंगे। फिर ऊपर से हल्का सा तेल अप्लाई करके इसे पलट लेंगे और दूसरे साइड भी हम बिना ढके इसे फिर से एक मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे। तो इसी सेम प्रोसेस को रिपीट करते हुए बाकी के सभी बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे झटपट से बहुत ही टेस्टी इजी नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो चुका है, जो कि बहुत ही नया है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। तो आप इसे कभी बनाकर खा सकते हैं, बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आने वाला है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं, बहुत ही सॉफ्ट नाश्ता है। हस्बैंड के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। बहुत ही अच्छा बना रहता है, बहुत ही नरम बना रहता है क्योंकि इसमें आलू है तो ये बहुत ही ज़्यादा हार्ड नहीं होता है, बहुत ही देर तक सॉफ्ट बना रहता है। फ्रेंड्स, अभी जाइए और recipe को ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आज की recipe आपको कैसी लगी। साथ में ये भी बताइए कि मेरी रेसिपीज़ आपको कैसी लगती है और आगे आप कैसी कैसी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं। फ्रेंड्स, जाइए और नाश्ते को एंजॉय कीजिए। अगर आज की recipe आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Bye guys, see you soon on my next video. Till then take care, thanks for watching my videos, thank you so much.